हेलो दोस्तों, आज हम हरियाणा बोर्ड से संबंधित आपके लिए एक अपडेट लेके आए हैं। दोस्तों, क्या हरियाणा बोर्ड जो HBSE का बोर्ड है भिवानी के अंदर, उसमें 10वीं की परीक्षा होगी या नहीं होगी, जो कि दोस्तों एक विज्ञान विषय की परीक्षा अभी बाकी थी। और दोस्तों अब इसका Result कब अनाउंस किया जाएगा, इसके बारे में आज यहाँ चर्चा की जाएगी। तो दोस्तों बिना समय गवाए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मैं ओपी यादव आपके लिए नई अपडेट लेके आया हूं और अगर आप इसकी जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। दोस्तों आज यहाँ आप एक ब्रेकिंग न्यूज़ देख रहे होगे दोस्तों, और ये हरियाणा बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी दोस्तों नोटिस ये है डल चुका है। इस नोटिस में दोस्तों यहाँ बताया गया है कि आपका जो पहली कक्षा से लेकर आठवीं कक्षा तक के जो विद्यार्थी थे, उन विद्यार्थियों का जो अगली कक्षा में प्रवेश है वह बिना परीक्षा के ही कर दिया जाएगा। इन्होंने बताया कि पहली कक्षा से लेकर आठवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को अगली कक्षा में बिना परीक्षा प्रमोट कर दिया जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों सेकंड नंबर जो ऑप्शन है, इसमें इन्होंने बताया है कि 10वीं कक्षा में विज्ञान विषय के अंक बाकी विषयों के प्राप्त अंक के अनुपात में अंक देकर अगली कक्षा के लिए उनका Result घोषित कर दिया जाएगा। दोस्तों ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है आप सभी के लिए, जिन विद्यार्थियों ने हरियाणा बोर्ड 10वीं कक्षा की परीक्षाएं कुछ एक सब्जेक्ट की दे दी थी और कुछ सब्जेक्ट की परीक्षाएं बाकी हैं। दोस्तों आपकी यदि किसी भी सब्जेक्ट की परीक्षा बाकी है तो अब वह परीक्षा आपकी नहीं होगी। यहाँ सिर्फ फिलहाल विज्ञान विषय की परीक्षा होनी बाकी थी। और दोस्तों इस विज्ञान विषय के आपके मार्क्स कैसे दिए जाएंगे, इन्होंने बताया है कि यदि आपके एक एग्रीगेट जो परसेंटेज होती है या एग्रीगेट मार्क्स जो होते हैं वो अब आपको यहाँ दिए जाएंगे। आपको सभी सब्जेक्ट में यदि 70-70 मार्क्स प्राप्त होते हैं तो आपको विज्ञान विषय में भी बिना एग्जाम लिए ही आपको 70 मार्क्स दे दिए जाएंगे। यदि आपका टोटल 250 मार्क्स का बनता है, इसके कैलकुलेशन निकाल के हम देखते हैं तो दोस्तों यदि कैलकुलेशन 50 मार्क्स की आती है तो आपको विज्ञान के विषय में भी 50 मार्क्स ही दिए जाएंगे। अब आपकी विज्ञान विषय की परीक्षाएं नहीं होंगी। दोस्तों 11वीं कक्षा के विद्यार्थियों को भी 12वीं में दाखिला दिया जाएगा। गणित विषय की जो परीक्षा है वह बाद में ले ली जाएगी, यह एज ए फॉर्मेलिटी रहेगी। दोस्तों इसका कोई ज़्यादा यहाँ योगदान नहीं होगा और हो सकता है कि भविष्य में अगर लॉकडाउन का समय सीमा ज़्यादा बढ़ा तो दोस्तों ये जो आपका 11वीं कक्षा का जो शेड्यूल है इसको बच्चों को मैथ का पेपर लेने की भी यहाँ छूट दे दी जाए और सीधा 12वीं में दाखिला कर दिया जाए। दोस्तों 12वीं कक्षा के बारे में कोई फैसला अभी नहीं आया है और यह फैसला एनसीईआरटी।
एनसीईआरटी की तरफ से दोस्तों दिया जाएगा। एनसीईआरटी इसके ऊपर अभी स्टडी कर रही है। एनसीईआरटी की जब कोई गाइडलाइन आएगी उसके बाद बताया जाएगी कि बारहवीं की परीक्षाएं ली जाएंगी नहीं ली जाएंगी। इसके बारे में हमें अभी तक कोई अपडेट प्राप्त नहीं हुई दोस्तों। जैसे ही कोई अपडेट प्राप्त होगी तुरंत प्रभाव से आपको उसके बारे में भी सूचित किया जाएगा। दोस्तों अब आपको यहाँ मैं एक न्यूज़पेपर के माध्यम से ये सब जानकारी यहाँ आपके साथ शेयर करूँगा। पहली से आठवीं कक्षा के बच्चे बिना परीक्षा होंगे पास, ये हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का बयान है दोस्तों। इसमें इन्होंने कहा कि 10वीं की विज्ञान और 11वीं की गणित परीक्षा बाद में होगी, अगली कक्षा में मिल जाएगा दाखिला। बिना परीक्षा दिए ही इन सभी बच्चों को जो 10वीं और 11वीं के विद्यार्थी हैं इनको जो पहले पेपर हो चुके हैं उन्हीं के हिसाब पर दोस्तों अगली कक्षा में दाखिला दे दिया जाएगा। इसी के साथ दोस्तों इन्होंने बताया है कि हरियाणा सरकार ने कोरोना से जंग के लिए विद्यार्थियों के लिए बड़े निर्णय लिए हैं। रविवार को सीएम मनोहर लाल ने इसकी घोषणा की है। प्रदेशवासियों को संबोधित करते समय सीएम ने कहा कि पहली से आठवीं कक्षा को बिना परीक्षा के अगली कक्षा में प्रमोट किया जाएगा। नौवीं के छात्रों को की परीक्षाएं हो चुकी हैं, इनका Result अगले सप्ताह तक तैयार हो जाएगा। इसके बाद उन्हें अगली कक्षा में दाखिला दे दिया जाएगा। दोस्तों इसके साथ इन्होंने बताया कि 10वीं की कक्षा में सिर्फ विज्ञान विषय की परीक्षा रह गई है, इसके बाद इसके बिना परीक्षा Result घोषित किया जाएगा। बाकी विषयों के प्रतिशत के आधार पर 11वीं में दाखिला दे देंगे। 11वीं कक्षा की गणित विषय की परीक्षा बाकी है, अन्य विषयों का Result घोषित किया जाएगा, उसके आधार पर 12वीं में 11वीं वाले विद्यार्थियों को दाखिला दे दिया जाएगा। विज्ञान और गणित की परीक्षा उचित समय पर लेकर दोनों विषय का Result विद्यार्थियों के कुल अंक में जोड़ देंगे। 12वीं को लेकर अभी कोई फैसला नहीं आया, नहीं लिया गया है। एनसी, एनसीईआरटी के निर्णय का इंतज़ार है, उसके आधार पर आगे बढ़ेंगे। दोस्तों 12वीं वाले बच्चों के लिए अपडेट ये है कि आपका जो एग्ज़ाम है वह एनसीईआरटी के जो विद्यार्थी हैं उनके बेसिस पे आपका जो डिसीज़न आएगा उस डिसीज़न के हिसाब पे 12वीं के बच्चों का फैसला लिया जाएगा। बाकी जो इलेवन तक के बच्चे हैं उन सभी बच्चों को दोस्तों यहाँ पास कर दिया गया है और उनको अगली कक्षा में प्रवेश दे दिया जाएगा। उनका जो एग्ज़ाम हो चुके हैं उन्हीं के आधार पर उनको नेक्स्ट जो होने वाली उनकी जो पास होकर जहां एडमिशन लेना है नेक्स्ट कक्षा में दोस्तों उनको दाखिला दे दिया जाएगा। आज की इस वीडियो में यही सब आप लोगों के साथ शेयर करना था। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को SCBRIBE करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि भविष्य में कोई भी अपडेट आती है सबसे पहले आप लोगों तक वह अपडेट पहुंच सके। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।